एक्सेस्साइज हमें common factors निकाले हैं तो सबसे पहले जैसे प्रिविस exercise में हमने देखा है हम factors निकालेंगे और फिर उनमें से देखिगे कौन से common है तो यहां पर 20 के सारे factors आ गए यहां 28 के सारे factors आ गए अब हम निकालते हैं common यहां पर 1 common है दोनों में 2 । common है, four common है और इसके बाद कोई भी common नहीं है, तो one, two और four ही common factors है, twenty और twenty eight के है, हर पार्ट के लिए हम पहले सब के factors निकाल लेंगे, जैसे हमने आप fifteen के factors निकाल लिए, 25 के factors निकाल लिए based on the previous exercise और फिर हम निकालेंगे common, तो यहां पर fifteen और twenty five के factors में 1 common है 1 तो हमेशा common ही आएगा और 5 common है next 35 और 50 में से 1 common है और 5 common है ये दो ही common है 1 और 5 common factors आगा है next 56 और 120 में से 1 common है 2 4 उसके बाद 8 and that's it ये 4 factors common है तो यहाँ पर 1 2 or 4 common factors 1 2 4 and 8 common factors आगा है इन दो है